नमस्कार मैं हूँ पंकच कुमार इस खास पेसकस में मैं आपको बताने जाओंगा शरीर के एक बहुत इंपोर्टेंट और्गन के बारे में जिसका काम ब्लड को प्योरिफाई करने का भी है अगर मोटे शब्दों में कहें तो उसका नाम किड्नी है और आजकल आपको मालूम है कि किड्नी की बिमारी से बहुत लोग परिशान होते हैं दरसल पहले इस तरह की बिमारी बहुत सुना नहीं जाता था लेकिन इन दिनों यूरोलाजी एक बड़ा ऐसा विभाग है जिसमें मरीज अक्सर जाते हैं डॉक्टर के पास की आखिरकार हो क्या गया कई बड़े भी यूरोलाजिकल प्राब्लम्स की वज़े से गुजरें उन्हें डाइलाइसिस पर रहना पड़ा है और लंबे समय के इलाज के बाद उनकी मिर्त्यू हो गई है सवाल यह उठता है कि किड्नी कितना वाइटल ऑर्गन है और अगर किड्नी फंक्शन नहीं करे प्रापरली बहुत सारी बाते हम आपको बताने जा रहे हैं क्योंकि हमारे साथ डॉक्टर राहूल गुपता हैं यूरोलोजी के एक्सपर्ट है इन्होंने कई सारे पेसेंट्स का इलाज किया है तो डॉक्टर गुपता आपका टीवी नाइन के प्लेटफॉर्म पर बहुत-बहुत सीधा सवाल आपसे करना चाहूंगा दरसल एक आदमी कैसे समझे कि उसको यूरोलॉजिकल प्राबलम है क्योंकि कई बार होता क्या है कि लोग यूरीन पास करने जाते हैं उसमें पेन होता तो तरह-तरह की बातें दिमाग में आती है कई दा प्रा पास नहीं होता हैं पूछ रह जाता है और वो समस्याएं बार-बार होती है तो ऐसे को ऐसे लोगों को क्या करना चाहिए और क्या समझना चाहिए ज़र आप प्लीज इसके बारे में बताए नमस्कार पंकत जी नमस्कार टीवी-9 के सभी दर्शकों को जो आपने पंकत जी मेरे से पूछा कि इस चाहिए जिसको अपनी लोकल भाशा में अपन लोग गदूद बोलते हैं मरीज को बार-बार पिशाब जाना रात में भतेरी बार उठना पिशाब में खून आ जाना सो यह सब इनके नॉर्मल और बड़े ही कॉमन सिम्टम्स होते हैं तो सबसे पहले जो मैं आपको बता कर रहे हैं आपका यूरालेजिस्ट आपके मात्र दो या तीन जाचे जैसे कि एक खूंड की जाच और पिशाब की जाच यह करके देखेगा और जो बेस्क बिमारी है इसको बिमारी नहीं बोलना चाहिए एज रिलेटेड जो प्रब्लम है तो इस प्रब्लम का जो सल्यूशन तो आपकी स्टार्ट होगई तो आपको यह जो यूरीन का प्रबलम है यह बहुत ही लंबे समय तक बिना किसी दिक्कत के आपका समय गुजारेगा इसके अलावा जैसा आपने कहा कि शुरौत में कि भैई लोगों को कैसे मालूम चलेगा कि यह किड्नी का प्रब्लम उनको ह हो रहा है या नहीं हो रहा है और बहुत ही लंबे समय से चला रहा है इसी लिए हम लोग अपने सभी जो जनरल लेशन है उसको यह बताते हैं कि आप अपने रेगुलर एन्वल या फिर सेमी एन्वल मतलब की छे महीने पर या फिर साल के अंत में अपना एक बार टेस्ट जरूर करा हैं जिसके अंदर यूरीन का टेस्ट और खून का टेस्ट या फिर और एक अल्ट्रा साउंड यह अगर आप तीन टेस्ट कराएंगे तो आपको बहुत सारी चीज़े मालूम चलेंगी जिसमें सबसे इंपोर्टन आपको मालूम चलेगा कि आपके गुर्दे किड्नी की जो हेल्थ है हाव मच इस गुड़ दाट मतलब कि वह कितनी स्वस्थ है कितनी अच्छी है या क्या इसके ल कुन आना या पिशाब में जलन होना तो हां इसके लिए डेफिनेटली यह लोग अपने सबसे पहले जनरल फिजिशन मतलब हमारे जो मेडिसन वाले डॉक्त साहब होते हैं उनके पास जाते हैं अगर उनको लगता है कि यह किसी युरॉलिजिस्ट के पास इनको रेफर करना हैं और तब अपने को मालुम चलता है कि इसके अंदर इस व्यक्ति के अंदर इस मरीज के अंदर इनके गुर्दों का इनकी किड्नी की हेल्थ कैसी है या हमको कुछ इसके अंदर कोई दवाई करनी है या कोई सर्जरी एडवाइस करनी है यह सारी की सारी चीज़े अपन लो